दोस्तों आज के हमारे इस video का टॉपिक है why stone use in substation. मतलब कि आपने देखा है कि हमारे जो ELECTRICAL के जो हमारे ग्रिड होते हैं या substation होते हैं वहाँ पे हम छोटी छोटी गिट्टियों का इस्तेमाल करते हैं, यानी छोटे छोटे टुकड़ों के पत्थर का इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों आज हम इसी के बारे में बात करेंगे और अगर आपसे कोई इंटरव्यू के अंदर इसके बारे में क्वेश्चन करता है तो हमको उनको क्या जवाब देना है तो वो भी मैं आपको इस video के अंदर बताऊंगा। दोस्तों इसके इंपॉर्टेंट मैं पांच रीजन बताऊंगा जो आप इंटरव्यू के अंदर भी बता सकते हैं। सबसे पहला जो हमको फायदा मिलता है वो मैंने यहाँ लिख दिया है। अगर आपको इंग्लिश में इंटरव्यू देना है तो आप यह बोल सकते हैं stones give protection to resistive fault. तो दोस्तों रजिस्टिव फॉल्ट क्या होता है आप ये समझ लीजिए। हमारा जो substation है या फिर हमारे जो ELECTRICAL के जो टावर है, है ना, अब इस टावर में से किसी भी कारणवश यहाँ से इंसुलेटर से कोई वायर टूट के नीचे गिर जाता है। नीचे गिरने के कारण क्या होगा, वो जमीन पे टच हो जाएगा और जमीन पे टच होने के कारण दोस्तों क्या होगा, तो ये हमारा जो ये वायर है जिसके अंदर फेस कनेक्ट है वो फेस और ये जमीन यानी ग्राउंड, फेस और ग्राउंड आपस में शॉर्ट हो जाएगा, जिसके कारण क्या होगा, ये एक तरह का शॉर्ट सर्किट होगा, जिसके कारण काफी ज्यादा मात्रा में करंट फ्लो होने लग जाएगा। अगर दोस्तों यहाँ पे नीचे जमीन पर अगर हमारी मिट्टी ना होके यहाँ पे अगर हम पत्थर को डाल देते हैं, यानी हमारे छोटे छोटे गिट्टियों को डाल देते हैं, तो इसके कारण क्या होता, हमारा जो ये वायर फेस का वायर जो जमीन पे जाके जो भिड़ा है वो प्रॉपरली ग्राउंड नहीं हो पाता और इस वायर के आसानी से ग्राउंड नहीं होने के कारण इसमें जो करंट है वो करंट की मात्रा थोड़ी कम हो जाती है। इसके कारण हमारी जो प्रॉब्लम आती है शॉर्ट सर्किट पे वो प्रॉब्लम नहीं आती। हमारी क्या प्रॉब्लम आ सकती है दोस्तों रजिस्टिव फॉल्ट होने पे, हमारी रजिस्टिव फॉल्ट होने पे हमारे कई प्रॉब्लम आ सकती है। जैसे हमारे जो वायर है, जो ट्रांसमिशन में हमने वायर यूज कर रखा है वो वायर भी खराब हो सकता है। इसके अलावा जो हमारे जो इंसुलेटर होता है ट्रांसमिशन में हम उपयोग में लेते हैं वो इंसुलेटर भी खराब हो सकता है। तो दोस्तों हमको सबसे पहला जो फायदा ध्यान रखना है वो बताना है कि stones give protection to resistive load. Second benefit जो हमको बताना है वो बताना है stones are provide protection from wild animals and snakes. मतलब हमारी जो गिट्टियां होती है वो गिट्टियां हमको स्नैक्स मतलब सांपों से और वाइल्ड एनिमल्स जो हमारे जो जंगली जीव जंतु होते हैं छोटे मोटे उनसे हमको काफ़ी सुरक्षा मिलती है। दोस्तों ये सुरक्षा कैसे देते हैं, तो हमारे जो सांप होते हैं या बिच्छू कॉकरोच ये सब जो होते हैं वो हमारी जो गिट्टियाँ होती है वो पत्थर पे आसानी से चल नहीं पाते हैं, तो उनके आसानी से नहीं चलने के कारण वो हमारे उस जगह पे नहीं आते हैं। तो इसी वजह से हमको substation पे प्रोटेक्शन मिल जाती है। इसके बाद में हमको थर्ड बेनिफिट जो बताना है, stones are help to stop grow of plant in switch yard. मतलब कि हमारे switch yard के अंदर हम जो पत्थर को गिट्टियों को इस्तेमाल करते हैं उसके वजह से हमारे जो switch yard है इस switch yard के अंदर घास पेड़ पौधे आसानी से नहीं उग पाते हैं। इसके बाद में हमको फोर्थ पॉइंट यह बताना है, stones are improve yard working condition. मतलब कि हमारे जो यार्ड के अंदर जो कार्य होता है, जो substation में जो काम किया जाता है, stone डालने के बाद हमारी जो वर्किंग की कंडीशन होती है वो काफ़ी अच्छी हो जाती है। कैसे हो जाती है तो दोस्तों आपको इसको आसानी से समझा देता हूँ। जैसे हमारा कभी बारिश का समय है, बारिश के समय पे क्या होगा, अगर वहाँ पे पत्थर नहीं होगा तो हमारा वहाँ पे आसानी से पानी जमा हो जाएगा, कोई गड्ढा होगा तो वहाँ पे आसानी से पानी जमा हो जाएगा और कहीं पे पत्थर ना होने के कारण वहाँ पे हम आसानी से नहीं चल सकते, वहाँ पे कीचड़ हो जाएगा। इस वजह से वहाँ पे कार्य करने वाले आदमी वहाँ पे जाना पसंद नहीं करेंगे। तो इसी तरीके से हमारी जो गिट्टियाँ होती है वो switch yard की वर्किंग कंडीशन को बढ़ाती है। दोस्तों अब लास्ट पॉइंट जो कि फिफ्थ पॉइंट है, ये काफी इंपॉर्टेंट है। अगर आप इसको इंटरव्यू के अंदर बोलोगे तो आपका इंप्रेशन काफी अच्छा बनने वाला है। दोस्तों फिफ्थ पॉइंट जो है वो है stones are help to reduce step and touch potential possibility.
When operator work on switch yard, मतलब कि हमारी जो गिट्टियाँ होती है वो Step Potential और टच पोटेंशियल की पॉसिबिलिटी को कम करती है जब ऑपरेटर switch yard के अंदर काम कर रहे होते हैं। तो दोस्तों इसमें दो लाइन आ रही है, एक Step Potential और एक टच पोटेंशियल। ये क्या होता है मैं इस video के अंदर आपको थोड़ा समझा देता हूँ। अगर आपको इसके ऊपर और जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, मैं इसके ऊपर एक डिटेल video बना दूंगा। तो दोस्तों देखिए सिंपल सी बात है, Step Potential और टच पोटेंशियल क्या होता है। देखिए दोस्तों कभी भी हमारे जो switch yard में प्रॉब्लम आ सकती है, जैसे हमारा कोई वायर टूट के गिर गया तो उस समय क्या प्रॉब्लम हो सकती है, हमको दो तरीके की प्रॉब्लम हो सकती है। या तो हमारा जो वायर है, जो हमारे जो टावर के ऊपर जो वायर लग रहा है वो वायर हमारा या तो ज़मीन पे जाके गिरेगा या फिर हमारा क्या होगा वो किसी टावर पे जाके टच हो जाएगा। दो कंडीशन आ सकती है। तो दोस्तों Step Potential, Step Potential का मतलब क्या होता है, हमारा चलना, एक तरह का हम चल रहे हैं ना, इधर से चल के इधर इधर जा रहे हैं, तो वो कहलाता है हमारा Step Potential. तो उस समय हमको क्या इशू आ सकता है, तो जब हम इधर, जैसे हमारा ये वायर है, ये वायर हमारा इधर गिर गया, जैसे मानते हैं कि इसमें ग्यारह KV, ग्यारह KV की लाइन ग्यारह हज़ार वोल्टेज है, तो क्या होगा दोस्तों इसके जस्ट, जस्ट यहाँ पे ग्यारह हज़ार वोल्टेज होंगे, इसके थोड़ा पास में दस KV होगा, इसके पास में नौ KV होगा, ऐसे करके यहाँ पे जो वोल्टेज है वो वोल्टेज थोड़ा थोड़ा आगे आगे बढ़ जाता है। तो दोस्तों जैसे मान लेते हैं कि हमारा जो वायर है, इस वायर में यहाँ पे इलेवन KV था और यहाँ पे हम यहाँ पे चल के आ रहे थे और यहाँ पे था दोस्तों टू KV, यानी धीरे धीरे आपको मैंने जैसे बताया वो कम होता जाता है। तो यहाँ पे रह गया हमारा टू KV. जब हम यहाँ पे चल के आ रहे हैं तो हमारा जो एक पाव है, एक पाव हमारा यहाँ पे जीरो वोल्टेज पे और दूसरा पाव हमने आगे रखा और वो टच हो गया टू KV. टू KV का मतलब दो हज़ार वोल्टेज। तो हमारे दोनों पाँवों के अंदर जो होगा वो वोल्टेज का डिफरेंस हो जाएगा, जिसके कारण क्या होगा, हमको इलेक्ट्रिसिटी का काफी बड़ा शॉक लगेगा। तो दोस्तों अगर यहाँ पे switch yard के अंदर हमने अगर छोटे छोटे पत्थर डाल दिए होते तो हमारा जो ग्यारह KV वोल्टेज है ये थोड़ी सी ही दूरी पे खत्म हो जाता, इतना दूर तक नहीं जाता। तो दोस्तों यही कहलाता है हमारा Step Potential. इसके बाद में दोस्तों एक और होता है टच पोटेंशियल। तो टच पोटेंशियल क्या होता है, तो जैसे मैंने आपको बताया हमको दो तरीके फॉल्ट हो सकते हैं, या तो ये हमारा वायर जमीन पे टच होएगा, सेकंड केस में हमारा जो ये वायर है ये वायर हमारा इस टावर पे टच हो जाएगा। तो इस टावर पे टच हुआ तो यहाँ पे कोई इंसान आता है, इस टावर को गलती से टच करता है, तो उसके कारण क्या होगा, यहाँ पे अगर वो जमीन पे ग्राउंड है तो इसके कारण उसको काफी बड़ा एक ELECTRICAL का शॉक लग सकता है। तो इस समय यहाँ पे अगर गिट्टी होगी तो गिट्टी क्या एक इंसुलेटर की तरह बिहेव करती है। जैसे हमने वैसे तो शूज पहन रखे हैं वो भी एक इंसुलेटर होता है, पर इसके अलावा हमारी जो गिट्टी होगी वो गिट्टी उस समय हमको और भी हेल्प करेगी। तो यही है दोस्तों हमारा फिफ्थ पॉइंट, जो हमारी जो गिट्टियां हैं मतलब stone होते हैं वो हमको Step Potential और टच पोटेंशियल से सुरक्षा प्रोवाइड करते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है कि छोटे से video से आपके कुछ ना कुछ डाउट क्लियर हुए होंगे। दोस्तों इस video खत्म करने से पहले आपके लिए काफी महत्वपूर्ण सूचना है कि अगर आप कहीं पे ELECTRICAL या फिर मैकेनिकल फील्ड के अंदर पढ़ाई या फिर जॉब कर रहे हैं तो दोस्तों हमने एक वेबसाइट स्टार्ट करी है जिसका नाम है W W W dot engineering Dost dot com. दोस्तों इस वेबसाइट पे आपको काफ़ी अच्छे हिंदी में ELECTRICAL और मैकेनिकल से जुड़े आर्टिकल मिलेंगे। और दोस्तों आपको यहाँ पे जो भी आर्टिकल मिलेंगे वो इतने आसान शब्दों में होंगे कि यहाँ पे कोई आठवीं दसवीं क्लास के लड़के भी जाके इनको पढ़ते हैं तो वो भी अच्छे से ELECTRICAL और मैकेनिकल समझ जाएंगे। तो दोस्तों एक बार आप हमारी वेबसाइट से जरूर जुड़िए, जिसके लिए आप गूगल पे जाके सर्च मार सकते हैं W W W dot engineering Dost dot com. आपको वेबसाइट कैसी लगी प्लीज़ वहाँ पे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों आपको यह video कैसा लगा इस video को लाइक करके जरूर बताएं। अगर आपको कोई भी सवाल इस video के प्रति या फिर ELECTRICAL से जुड़ा है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। ELECTRICAL के वीडियो अगर आप हिंदी में देखना पसंद करते हैं आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।